नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आप न्यू राशन कार्ड के लिए अप्लाई किए हैं और आपका न्यू राशन कार्ड बन गया, या फिर दोस्तों आपके पास कोई पुराना राशन कार्ड है तो उस राशन कार्ड में Aadhaar card, bank account, NPCI link है या नहीं है, दोस्तों उसका नया लिस्ट को जारी कर दी गई है। उस लिस्ट में अपना नाम को चेक कर सकते हैं कि मेरा राशन कार्ड में Aadhaar card, bank account, NPCI link है या नहीं है। चेक करना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। और दोस्तों अगर आपके राशन कार्ड में Aadhaar card, NPCI bank account link अगर नहीं है तो लिंक किस प्रकार से करना है, सारा कुछ दोस्तों इस वीडियो में कंप्लीट बतलाने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले क्या करना होगा, तो सबसे पहले अपना मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और ब्राउज़र में टाइप करना है एन एफ एस ए। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है एन एफ एस ए, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों भारत सरकार का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है राशन कार्ड, राशन कार्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है ration card details on state portals, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए सभी स्टेट का नाम इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों अगर आपका स्टेट का नाम यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिल रहा है और अगर आप मोबाइल यूज कर रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पे थ्री डॉट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है डेस्कटॉप साइट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए सभी स्टेट का नाम जो कि इस प्रकार से अब देखने के लिए मिल जाता है। अब आपको यहाँ पे क्या करना होगा दोस्तों, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट पे आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए इस प्रकार से किसी स्टेट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से एक नोटिफिकेशन शो हो जाता है, तो उसके बाद ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। या फिर दोस्तों अपना स्टेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इस प्रकार से अगर एरर नोट फाउंड के देखने के लिए मिल जाता है तो फिर आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों सबसे पहले बैक हो जाना। बैक होने के बाद दोस्तों सबसे पहले एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में टाइप करना होगा इस प्रकार के से राशन कार्ड इस प्रकार से टाइप करना है राशन कार्ड, और जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम को आपको यहाँ पे फिलअप कर देना यानी टाइप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार के पेज ओपन हो जाता है, ऑफिशियल पेज ओपन हो जाता है। और दोस्तों जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट पे क्लिक कीजिएगा तो कुछ अलग पेज ओपन होगा। तो दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सबसे पहले अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इस बॉक्स में अपना ब्लॉक का नेम को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है, विलेज वार्ड को सिलेक्ट करना चाहते हैं या फिर डीलर के थ्रू आप देखना चाहते हैं। तो इसमें से आपको जो भी मन होगा यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे विलेज। विलेज सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट करने के लिए आ जाता है विलेज का नाम। तो दोस्तों यहाँ से सबसे पहले अपना विलेज का नाम को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों जैसे आप नीचे आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए राशन कार्ड का कैटेगरी को सिलेक्ट करना होगा, किस कैटेगरी का आपका राशन कार्ड बना हुआ है, तो यहाँ से सबसे पहले आपको सिलेक्ट कर लेना है। या फिर दोस्तों अगर आपके पास राशन कार्ड नंबर है, याद है या फिर आपके पास है, तो दोस्तों ये सब डिटेल्स आपको फिलअप करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा। यहाँ पे अपना राशन कार्ड नंबर को फिलअप कर देना है, कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप कर देना, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। या फिर अगर आपके पास नहीं है तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, ये सब आपको छोड़ देना, जो भी डिटेल्स अभी बतलाए वो डिटेल्स को फिलअप कर लेना है। इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप कर देना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके गांव का लिस्ट जो है कि राशन कार्ड में अगर आप नया राशन कार्ड बनाए हैं या फिर आपके पास पुराना राशन कार्ड है तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इस प्रकार से लिस्ट ओपन हो जाता है। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे देखिए सीरियल नंबर देखने के लिए मिल जाता है, राशन कार्ड नंबर देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों जैसे आप ये साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे राशन कार्ड धारी का नाम इंग्लिश और हिंदी में देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों ये साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे फादर्स या हस्बैंड के नाम देखने के लिए मिल जाता है, राशन कार्ड का कैटेगरी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि आपके राशन कार्ड में कितना यूनिट है, यानी कितना फैमिली का नाम है। तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि इतना यूनिट आपके राशन कार्ड में है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है कि आपके राशन कार्ड में कितने फैमिली का आधार कार्ड के साथ लिंक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो भी दिया गया है यहाँ पे लिंक है। और दोस्तों इस साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए डाटा देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पे देखिए डाटा देखने के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है कि अगर आप न्यू राशन कार्ड अप्लाई किए हैं और आपका राशन कार्ड बन गया तो क्या आपके राशन कार्ड में आधार कार्ड, NPCI और बैंक अकाउंट लिंक है या नहीं लिंक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे देखिए बनाया गया है यहाँ पे न्यू राशन कार्ड, यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है न्यू, और इसके सामने यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है NPCI मैपेड, यानी इनका राशन कार्ड में NPCI link है। और दोस्तों NPCI link होने के मतलब जो है कि बैंक अकाउंट भी लिंक है, बैंक अकाउंट में NPCI link है और बैंक अकाउंट में आधार कार्ड भी लिंक है, यानी तीनों चीज़ यहाँ पे लिंक है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए न्यू राशन कार्ड यहाँ पे बना हुआ है, पर यहाँ पे देखिए NPCI जो है कि इनका लिंक नहीं है।
तो दोस्तों इस प्रकार से आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि मेरा न्यू राशन कार्ड या पुराना राशन कार्ड में NPCI Link है या नहीं लिंक है, यहाँ से आप पता कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि राशन कार्ड में NPCI Link किस प्रकार से करना है। तो दोस्तों राशन कार्ड में NPCI Link करने से पहले अपना बैंक अकाउंट में आधार NPCI को लिंक करना होगा। और दोस्तों जैसे आपके बैंक अकाउंट में Aadhar NPCI Link हो जाता है, उसके बाद दोस्तों फिर अपना राशन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक करना होगा। और दोस्तों जैसे आपके राशन कार्ड में आधार कार्ड लिंक हो जाता है, उसके बाद दोस्तों ऑटोमेटिक Aadhar NPCI Link हो जाता है। तो दोस्तों राशन कार्ड में आधार कार्ड लिंक कैसे करना है, तो दोस्तों लिंक करने के लिए एक वीडियो पहले हम अपलोड कर दिया हूं, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पर दोस्तों कुछ कुछ स्टेट में जो है कि ऑनलाइन की सुविधा है, ऑनलाइन से आप लिंक कर सकते हैं, राशन कार्ड में आधार कार्ड को जोड़ सकते हैं। और किसी किसी स्टेट में जो है कि ऑफलाइन की सुविधा है। तो दोस्तों ऑफलाइन में कैसे आपको लिंक करना होगा, तो दोस्तों ऑफलाइन में अपना डीलर के पास जाना होगा और डीलर के पास से अपना राशन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक करवाना होगा। तो दोस्तों समझ में आप लोग को आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।